Hi everyone, I welcome you all to our channel. तो आज हम 11th ऑफ अक्टूबर 2020 की न्यूज़ आर्टिकल डिस्कस करेंगे of the Indian Express and PDF format में आज न्यूज़पेपर नहीं मिल पाया मुझे, तो हम साइट से ही डिस्कस करेंगे। और इसके अलावा जो भी Press Information Bureau and A I R and thehindu में जो न्यूज़ आती हैं तो वेरियस सोर्सेज से हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। जो भी फर्स्ट टू इलेवेंथ ऑफ अक्टूबर के बीच में न्यूज़ जो न्यूज़पेपर में नहीं आती है, है ना, तो वो हम डिस्कस करेंगे। वैसे ऐड ऑन कर लेते हैं बट रिविज़न वीडियो हो जाएगा बिकॉज टुडे इज़ संडे और आज कोई भी एडिटोरियल नहीं है, तो एटलीस्ट आप आज ये वीडियो ज़रूर देखना, ठीक है। रिविज़न वीडियो भी हो जाएगा और शेयर ज़रूर कीजिए। तो बिफोर स्टार्टिंग द सेशन आप वीडियो को लाइक करें और सब्सक्राइब करें चैनल को और शेयर करें and press the bell icon. Okay, so let's get started. सबसे पहले जो न्यूज़ है वो देख लेते हैं कि क्या कुछ इंपॉर्टेंट है या नहीं। तो in last village before China no unlock. तो यहाँ पे लास्ट विलेज क्या बोलते हैं बिफोर चाइना, तो उत्तराखंड में चमोली डिस्ट्रिक्ट है, ठीक है। उत्तराखंड में क्या है, चमोली डिस्ट्रिक्ट। तो यहाँ पे एक विलेज है, माना नाम है उस विलेज का, जहाँ के जो विलेजर्स हैं वो मेनली जो है पोटैटो क्रॉप पे डिपेंडेंट है। तो यहाँ पे यही बोल रहे हैं कि situated along the Alaknanda river, Mana houses, uh, several location linked to the epic Mahabharata. ठीक है, महाभारत से भी रिलेटेड है, is known as the last village before the China border in Uttarakhand. और यहाँ पे बद्रीनाथ के लिए आते हैं लोग another 3 kilometre N H fifty eight to visit the village which the Pandavas supposedly walk past in route to heaven. तो बस यही याद रखना कि माना एक विलेज है और लास्ट विलेज इसको बोला जाता है। और यहाँ पे जो था कि कोविड नाइन्टीन के, अ, जो बाहर से मतलब लोग आ रहे थे तो उन, वो केस पॉजिटिव पाए जा रहे थे, तो इसलिए बोल रहे हैं कि यहाँ पे अभी दोबारा से अभी लॉकडाउन ही कर दिया जाए, है ना। और नेक्स्ट जो न्यूज़ है वो देख लेते हैं। Scientist water extraction from air not implausible taking place. तो अभी आपको पता है कि अभी प्राइम मिनिस्टर, अ, जो है हमारे वो बातचीत कर रहे थे डेनिश काउंटर पार्ट से, ठीक है। डेनिश जो डेनमार्क के जो कौन थे, विंड एनर्जी, अ, कंपनी है, ठीक है। तो वहाँ से मतलब वो सजेशन मांग रहे थे कि कुछ ऐसा आइडिया है, ऐसा आइडिया इम्प्लीमेंट हो सकता है आपके इंजीनियर्स के पास कि वाटर और ऑक्सीजन को एयर से एक्सट्रैक्ट किया जाए, ठीक है। एयर से वाटर एंड ऑक्सीजन को क्या किया जाए, एक्सट्रैक्ट किया जाए यूजिंग विंड टर्बाइंस, है ना। ये जो ये टर्बाइंस होती है ना, ये विंड टर्बाइंस, ये जो ये घूमते हैं ऐसे धीमे धीमे, तो ये बोला जा रहा था। तो इसमें काफ़ी सारे मीम वगैरह भी बन गए थे, लेकिन साइंटिस्ट ने बोला है कि ये जो है, अ, ये मतलब जो आइडिया है that were not just scientifically sound but are already under implementation at various places. अगर हम बात करें एयर से वाटर एक्सट्रैक्शन की, तो ये already, already is done in several places. India में भी ये चीज़ हो चुकी है, ऑल्दो मतलब डिफरेंट टेक्नोलॉजी का यूज़ हुआ है, विंड मिल्स का ही यूज़ नहीं हुआ है। तो ये चीज़ बोली गई है कि Wind turbines have the right design setup for harvesting water from moisture laden air and even this idea was being tried out, है ना, सेवरल प्लेसेस पे हुआ था। लेकिन चैलेंज जो है to convert the ideas into implementation, है ना। आइडिया है लेकिन अभी इम्प्लीमेंटेशन उसका नहीं हो पाया है। और क्योंकि इसके लिए हमको जो पैरामीटर्स हैं, design, innovation, performance optimization, right temperature gradients, तो ये सारे हमको चाहिए होंगे। और यही क्या कर सकते हैं, हेल्प कर सकते हैं एयर से वाटर को एक्सट्रैक्ट करने में, अब पैसिव एनर्जी एफिशिएंट प्रोसेस। तो ये बोला जा रहा है कि अगर ऐसा होता है तो चाहे इसकी हायर कॉस्ट भी हो तो भी मतलब चलेगा, क्योंकि कम से कम जहाँ पे पानी की कमी है, है ना, वाटर स्कैरसिटी है, तो वहाँ पे तो ये रिलेवेंट हो जाएगी ना ये प्रोसेस। तो यही चीज़ बोला गया है इसमें। और अभी हमारा जो एम है वो क्या है, 175 गीगा वॉट जो एनर्जी जनरेशन है ना, उसका भी है। तो इस वजह से इन सब चीज़ों पे बातचीत चल रही है। एंड टेक्नोलॉजीज ये बोल रहे हैं कि वो इम्प्रूव होनी चाहिए, एनर्जी एफिशिएंट होनी चाहिए और लेस कॉस्टली होनी चाहिए, है ना। These are not mature technology and that is where the challenge lies. तो यही इसमें बोला गया था इस आर्टिकल में। ब्रह्मोस मिसाइल आपको पता होना चाहिए, इंश्योरिंग पीस विद स्ट्रेंथ। तो इंडिया रशिया का ये जॉइंट वेंचर था, है ना। और ये क्या है, ऑल वेदर वॉरफेयर कैपेबिलिटी रखती है, डे एंड नाइट कंडीशंस हो, it can ensure a clear decisive outcome in the battle field, ठीक है। तो ये ब्रह्मोस मिसाइल है, है ना, और बहुत ही इम्पॉर्टेंट ये जॉइंट वेंचर था। BrahMos air force and the Indian Russia joint venture developing and producing the versatile BrahMos missile system. अभी इसमें एक और एक फैक्ट है जो इम्पॉर्टेंट है। In addition to the mobile ground launch and sea based weapon, it is fielding of the highly advance BrahMos air launch cruise missile. तो ये आ जाता है ए एल सी एम। तो ये क्या है, एयर लॉन्च्ड क्रूज मिसाइल, ठीक है। ये भी डिप्लॉय की गई है इंडियन एयरफोर्स में। जो Sukhoi S U thirty M K I है, air combat platform which has profoundly strengthened India's deterrence posture and expand the country's strategic outreach, है ना। और एक और चीज़ है, अभी जो 2020 की बात करें हम, जनवरी 2020 की, तो आईएएफ ने टाइगर शार्क स्क्वाड्रन भी कमीशन की थी, ठीक है। टाइगर शार्क स्क्वाड्रन, जिसमें क्या था, इस स्क्वाड्रन में डेडली कॉम्बिनेशन, ठीक है, ब्रह्मोस के साथ साथ जो सुखोई थर्टी एम के आई है ये भी था इसमें। तो ये heaviest and deadliest stand off precision strike weapon बन गया था to arm the long range Sukhoi thirty M K I, ठीक है। BrahMos A has ensured that India punches a deadly blow to potential enemy, है ना। तो ये चाहे मतलब कितनी भी रेंज में क्यों ना हो, हम इसको कर सकते हैं। और 1990 से ये डेवलप हुई थी, जॉइंट मिलिट्री टेक्नोलॉजिकल प्रोग्राम जो था, है ना। और ब्रह्मोस जो है इन्वॉल्व एंड मतलब काफ़ी most lethal and highly powerful indigenous strike weapon ये बन गया है, तो ये इम्पॉर्टेंट है। नेक्स्ट जो न्यूज़ है वो देख लेते हैं, क्या कुछ ज़रूरी है जानना।
Impunity the name is Uttar Pradesh. ठीक है, अगर हम थोड़ा सा मतलब ओपिनियन पेज की बात करें तो उसमें यहाँ पे पी चिदम्बरम जी का आर्टिकल आता था। तो यहाँ इम्प्यूनिटी मतलब होता क्या है? इम्प्यूनिटी मतलब ये होता है कि यहाँ पे आप देख सकते हो, if someone has committed a punishable offence but does not have to fear punishment और ही और she does it with impunity, है ना, कि मतलब किसी ने कोई दंडनीय अपराध किया है लेकिन उसको डर नहीं है कि उस अपराध के क्या दंड उसको मिलेगा, तो that is impunity, है ना। तो cyber criminals operate with impunity in some countries, तो ये जैसे होता है ना। तो यहाँ पे उत्तर प्रदेश को यहाँ पे बोला है, चाहे वो गवर्नमेंट हो, डीएम हो, है ना, और उसके अलावा जो एसएचओ हो, तो ये सारे ही एक तरह से इम्प्यूनिटी की तरह ही मतलब काम कर रहे हैं। अभी जो गर्ल की जो डेथ हुई थी उसका गैंग रेप किया गया था, 19 year old she was girl belong to a poor Dalit family, है ना, और जो फोर मैन थे उनको अरेस्ट किया गया, और जो बाकी के वहाँ के लोग थे उनको नीची कौम यानी कि लो लाइफ बोल रहे थे कि whom they won't touch with a barge pole, है ना, कि मतलब वो उनको तो ऐसे जब उनका इंटरव्यू लेने गए थे तो वहाँ के जो लोग थे वो ये बोल रहे थे हम तो उनको टच भी नहीं करते। तो ये एक डिस्क्रिमिनेशन शो करता है हमारी सोसाइटी में। और ये बोला जा रहा है कि जो एनसीआरबी का डेटा था तो यहाँ पे रेप जो है is widely prevalent crime in India, है ना। Thirty two thousand thirty three incident अभी हुए थे रेप अगेंस्ट वुमेन, अगर हम पॉक्सो को हटा दें उसके अलग से हैं 2019 में। And many cape rape are registered as crimes investigated and tried, और जो कन्विक्शन रेट है वो 28% है, ठीक है। बहुत सारे एक्यूज तो कन्विक्ट हुए हैं, लेकिन अभी ये है कि some cases become events, the Hathras cases one for a good reasons, तो यही चीज़ बोला है। अब पैंडमिक में हमको सबको ही इन्फेक्ट किया है, लेकिन यहाँ पे जो अगर हम बात करें यहाँ के सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस की, और जो प्रिंसिपल था Jawaharlal Nehru medical college hospital का, या फिर अलीगढ़ का जो डीएम है डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, और या फिर एडीजीपी है या सीएम है, तो ये सब एक वायरस से इन्फेक्ट हुए हैं। सभी लोग तो कोरोना वायरस से हुए हैं, ये इम्प्यूनिटी नाम के वायरस से इन्फेक्टेड है, है ना। तो इम्प्यूनिटी का मतलब मैंने बता दिया कि कोई दंड, लेकिन उसके लिए आपको डर ना होना, है ना, मतलब कोई ऐसा आपने पनिशेबल ऑफेंस किया है लेकिन कुछ भी आपको भय नहीं है कि क्या होगा क्या नहीं होगा, क्योंकि आप वहाँ पे 144 जो सेक्शन है वो लगा रहे हो, जो पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेटिव हैं उनको एंट्री नहीं करने दे रहे हो, है ना। और मेडिकल एग्जामिनेशन जो है विद इन 72 आवर्स, मतलब ये फेलियर रहा है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे बोल रही हैं कि मतलब एसपी जो है डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, उन्होंने बोला कि आप जो क्या है फैमिली के मतलब बिना प्रेजेंट के इसको क्रिमेट कर सकते हैं, रात को क्रिमेट कर सकते हैं। और साथ में एक वीडियो में ये भी देखते हुए बोला गया कि only we will be here with you, अभी तो अभी मीडिया वगैरह रहेंगी फैमिली के साथ, लेकिन बाद में तो लास्ट में हम यहीं पे आपके साथ हम ही रहेंगे ना, तो आप अपने स्टेटमेंट को चेंज कर लो, है ना। और ब्रदर का जो विक्टिम, विक्टिम का जो ब्रदर है, he said that DM also asked the family if they would get compensation. अगर सीधे सीधे ऐसे बोल दो कि जो लड़की है वो कोरोना वायरस से मर गई है, उसकी जान इसलिए चली गई, तो आपको कंपनसेशन भी मिलेगा इसके लिए, है ना। तो ये सब चीज़ें यहाँ पे हुई। तो यही बातें की गई है कि जो मतलब इम्प्यूनिटी है, ये है, वो है ना। तो ये आप देख सकते हो, चाहे वो आई ए एस हो, आई पी एस हो, is my shield, my caste folk will fight for me, है ना। तो यही सब है। नेक्स्ट जो हम इंपॉर्टेंट न्यूज़ है वो डिस्कस कर लेते हैं। अब ये इस तरीके के मैंने नोट्स बना दिए हैं कि I R के अलग से रहेंगे, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के अलग रहेंगे एंड इन्वायरमेंट के अलग हैं। तो एक बार इन्वायरमेंट के नोट्स हम देख लेते हैं। तो ये बटरफ्लाई मिली हैं, ठीक है, butterfly the citizen poll, citizen poll किया गया था कि हमें मतलब ये करना था कि आ, हमें एक नेशनल बटरफ्लाई चुननी है भारत की, ठीक है। तो उसके लिए तीन बटरफ्लाई फाइनल सेलेक्टेड हुई, ठीक है, has concluded with three species garnering the highest number of votes. तो वो कौन है? कृष्णा पिकॉक, है ना, पपीलो कृष्णा इसका नाम है। इंडियन जेजबेल डेलियस, ये पढ़ सकते हो आप, ऑरेंज ओक लीफ, कलीमा इन आर्चस, ठीक है, जो भी है ये। तो ये कृष्णा पिकॉक ये बर्ड नहीं है, पिकॉक सुन के आपको बर्ड भी लग सकता है, पता नहीं, मतलब ये लोग बटरफ्लाई है तो कृष्णा बटरफ्लाई ही कर देते, पिकॉक क्यों किया है यहाँ पे समझ नहीं आता। तो India jezebel and orange oak leaf, ठीक है। अभी क्योंकि UPSC में सारे क्वेश्चंस पूछे जाने लगे हैं तो ये पूछ सकते हैं एटलीस्ट कि ये स्पीसीज किसकी हैं, है ना। तो एटलीस्ट आपको पता हो कि पपीलो कृष्णा, कृष्णा पिकॉक और इंडियन जेजबेल, ऑरेंज ओकलीफ, ये सारी नेशनल बटरफ्लाई के लिए सेलेक्टेड हुई थी। इनके यूनिक फीचर है, ठीक है, कोमोफ्लोज वाली जो एबिलिटी है वो भी एज अ डेड लीफ और इरिडेंस होती हैं to stave off predators and aid farmers in getting rid of pest, है ना, फार्मर्स की भी हेल्प करती है। अब यही है कि बैकग्राउंड ये है कि नेशन वाइड जो पोल हुआ था नेशनल बटरफ्लाई कैंपेन कंसोर्टियम के द्वारा, पचास बटरफ्लाई एक्सपर्ट और इंथुजियास्ट थे यहाँ पे, और इन्होंने यही बोला है कि ये सबमिट करेंगे टॉप थ्री ने ministry of environment and forest and climate change को, एंड उसके बाद Uh, the onus is on the center to choose one among them to join the ranks of the Bengal tiger, Indian peacock, Indian lotus, banyan tree and mango as yet another national symbol. ठीक है, तो इनकी भी बातचीत चल रही है। तो ये तीनों बटरफ्लाई हैं। नेक्स्ट जो है एनिमल एंड प्लांट डिस्कवरी 2019, ठीक है, तो जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया है and botanical survey of India है, ठीक है। ये आपको पता होगा कि ये फौना और फ्लोरा के मतलब रिसर्च करते हैं इस पर, and has been realising animal discoveries and plant discoveries, है ना। तो ये है एनिमल डिस्कवरी कौन करता है? जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, और प्लांट डिस्कवरी कौन करता है? बॉटनिकल सर्वे ऑफ इंडिया, ठीक है। तो 2019 की लिस्ट में 368 फॉनल स्पीसीज थी एज न्यू टू साइंस, और 116 स्पीसीज ऐसी थी जो फर्स्ट टाइम इंडिया में स्पॉटेड हुई थी, ठीक है। प्लांट डिस्कवरी की बात करें 2019 में तो 180 न्यू प्लांट स्पीसीज थी एंड 73 जो थी पहली बार इंडिया में स्पॉटेड की गई। एंड इंपॉर्टेंट स्पीसीज जो लेटेस्ट एडिशन की है, अब इसके नाम भी बहुत टफ हैं, ठीक है, तो लेकिन आप इनको एक बार गो थ्रू कर सकते हो। रॉक ड्वेलिंग गेको, चैम्पसिस अंडानी, ठीक है, अडानी, एडानी, endemic to the Western Ghat, तुम कुछ भी कर सकते हो याद है ना। Burrowing frog discovered in the farms of fields of Jharkhand, Inoplotropus Tawangensis, a dung beetle from Tawang, a wild ginger variety Ammonium Nagamese, ठीक है, ये नागालैंड की है, कोहिन, कोहिना जू, ठीक है, कोहिना जू है नागालैंड में। अ वाइल्ड फन, तो ये है केरला एंड तमिलनाडु से, ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट थी। नेक्स्ट जो न्यूज़ है वो देख लेते हैं हम। आई यू सी एन का तो हमको पता ही है ना, 1948 में क्रिएट किया गया था, रेड लिस्ट निकालता है ये। दूसरी जो है न्यूज़, लेट्स सी, अब ये पूरी first to eleventh of October 2020 से हम देख लेते हैं, ठीक है। तो Gupkar declaration was in news, अगर आ जाता है किस चीज़ से रिलेटेड है, तो अभी थर्ड ऑफ, फोर्थ ऑफ अगस्त को क्या हुआ था 2019 में, फर्स्ट गुपकार डिक्लेरेशन साइन किया गया था, जो आर्टिकल 370 का एब्रोगेशन किया था जम्मू कश्मीर से। तो उस टाइम पे ये 6 पॉलिटिकल पार्टीज़ एक साथ आई थी जम्मू कश्मीर की, और उन्होंने ये स्टेटमेंट साइन किया गया था गुपकार डिक्लेरेशन, और उन्होंने इसको क्या बोला कि ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, गवर्नमेंट का जो मूव है वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, तो इसी से रिलेटेड है। अभी जो है ट्वेंटी टू, अ, अगस्त 2020 को गुपकार डिक्लेरेशन, अ, ठीक है, या गुपकार जो भी आप पढ़ सकते हो, डिक्लेरेशन सेकंड ये साइन हुआ था, तो इस वजह से ये न्यूज़ में था। नेशनल स्टार्टअप अवार्ड्स 2020 अनाउंस जो किया गया था department for promotion of industry and internal trade के द्वारा अनाउंस किया गया था। और आपको पता है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का मतलब काफ़ी, अ, बहुत, अ, रोल आगे रहने वाला है, और इसके लिए एक रेस समिट भी अभी हुई थी, प्राइम मिनिस्टर ने इसको हेड किया था, ठीक है, रेस समिट। तो उसमें भी मतलब स्टार्टअप की बात की गई थी कि उनको काफ़ी ज़्यादा, अ, प्रमोट करना चाहिए, इनकरेज करना चाहिए। तो ये नेशनल स्टार्टअप अवार्ड भी याद रखना 2020 के कौन, अ, कन, हुए करता है, डी पी आई आई टी, ठीक है। और फर्स्ट एडिशन जो था इनवाइटेड एप्लीकेशंस अक्रॉस 12 सेक्टर्स, और सब क्लासिफाइड किए गए थे 35 कैटेगरीज में, एजुकेशन से, एग्रीकल्चर से, इंटरप्राइजेज, टेक्नोलॉजी से, energy, finance, food, health, industry, है ना, और space, security, tourism, urban service, तो सारी ही जगह से किए गए थे। कैश प्राइज वगैरह ये सब दिया गया, ये आप देख सकते हो। हम थोड़ा फास्ट इसको पढ़ेंगे, काफ़ी सारी न्यूज़ है। वाइल्ड लाइफ वीक सेलिब्रेट किया गया था सेकेंड टू एट्थ अक्टूबर, ठीक है, second to eighth October every year किया जाता है, ठीक है, जो इंडिया के जो फौना है उनको प्रिजर्व करने के लिए। और सबसे पहले जो वाइल्ड लाइफ वीक को मतलब कॉन्सेप्चुलाइज किया गया उन्नीस सौ बावन में किया गया था। इसका आइडिया यही था कि जो एनिमल्स स्पीसीज है जो मतलब उनका एक्सटिंक्शन हो रहा है तो उससे उनको सेव करना है ना। और वाइल्ड लाइफ डे जो ऑब्जर्व किया गया था फ्रॉम 1955 और it was upgraded to wild life week in 1957, ठीक है। तो 1957 से फाइनली वाइल्ड लाइफ वीक जो था स्टार्ट हुआ। 2020 की अगर हम थीम की बात करें तो थीम क्या है, रोवर, ठीक है, तो रोवर एंड रिवाइव, तो एक्सप्लोरिंग ह्यूमन एनिमल्स रिलेशनशिप्स, तो ये इसकी थीम है। कवच जो है सेंटर का ये प्रोग्राम है augmentative war and with COVID nineteen health crisis, ठीक है। तो क्या है इसका, कोविड नाइन्टीन ऑगमेंटेड Augmenting war and Covid health crisis, ठीक है, is an initiative by National Science and Technology Entrepreneurship Development Board और Department of Science and Technology, ठीक है। तो ये इन दोनों का ये मिलके ये प्रोग्राम है और ये जितने भी इनोवेशंस होते हैं वो डायग्नोस्टिक्स हो, डिवाइसेस का हो, इन्फॉर्मेटिक्स का हो या फिर बायो इन्फॉर्मेटिक्स का हो, इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट सिस्टम हो, तो ये क्या करता है, कवच उसको सपोर्ट करता है। और जो भी मतलब स्टार्टअप वगैरह है, है ना, जो भी चैलेंजेस आ रहे हैं कंट्री में, तो वो भी चीज़ें देखता है और फंडिंग भी देता है to tune of rupees fifty lakh to two thousand lakhs to selected startups, ठीक है। युद्ध प्रदूषण के विरुद्ध जो है दिल्ली गवर्नमेंट ने लॉन्च किया था एंटी पोल्यूशन कैंपेन है और एयर पोल्यूशन लेवल जो है ड्यूरिंग विंटर टाइम, ठीक है, तो वो आ, क्या करता है, इसको रिड्यूस करता है एयर पोल्यूशन को, युद्ध प्रदूषण के विरुद्ध। और आपको पता होना चाहिए ई पी सी ए के बारे में भी, और ई पी सी ए ने ही अप्रूव किया था जी आर ए पी, है ना, ग्रेडेड रिस्पॉन्स एक्शन प्लान को, है ना। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, जिससे काफ़ी सारी जो फैक्ट्रीज वगैरह है, एयर पोल्यूशन जैसे एयर की जो गुणवत्ता है वो ख़राब होती जाती है, तो उसी तरह से ग्रेडेड एक्शन प्लान्स जो है इनिशिएटिव लिया जाता है, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट मैंडेटेड बॉडी थी ई पी सी ए, ये भी पता होना चाहिए। The campaign will include release release of Green Delhi app and creation of war room to monitor progress. National anti doping agency news में थी। अब ये है, ये रजिस्टर की गई थी society registration act of nine eighteen ninety, ठीक है, नवंबर ट्वेंटी फोर को। फिर टू थाउजेंड फाइव में with a mandate for dope free sports in India, ठीक है। जो वाडा है यानी कि वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी, ठीक है, तो जो उनकी गाइडलाइन है तो उसी पे ये चलती है और रेगुलेट होती है। Dope control programme, promote education, research, creating awareness about doping and its ill effects. Coalition for epidemic preparedness innovation, तो सी ई पी आई जो है ये एक इंटरनेशनल नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है जो फंड किया जाता है by Wellcome Trust, Bill and Melinda Gates Foundation के द्वारा, यूरोपियन कमीशन के द्वारा, और एट कंट्रीज इसमें और हैं, UK, Norway, Japan and Germany, Ethiopia, Canada, Belgium, Australia, ठीक है। दो हज़ार सत्रह में ये लॉन्च हुआ था। जितने भी मतलब वही इसका मिशन है कि डेवलप करना जो वैक्सीन्स हैं और जो इन्फेक्शियस डिजीजेज ये हैं, तो उसके लिए क्या करना, डेवलपमेंट करना वैक्सीन्स का, है ना, to access these vaccines for people during outbreaks, तो ये इंपॉर्टेंट है। स्मार्ट मिसाइल जो थी, अभी रुद्रम एक मिसाइल न्यूज़ में थी, वो तो बताना कौन सी मिसाइल है और किसके लिए बनाई गई है और किसके द्वारा बनाई गई है, ठीक है, तो ये आप बताना, कल ही हमने डिस्कस किया था। India has successfully flight tested, है ना, flight tested indigenously developed supersonic assisted release of torpedo, तो ये स्मार्ट है, यानी कि super S for supersonic missile assisted release of torpedo, ठीक है, उड़ीसा से ये हमने लॉन्च की थी। अब ये बिल्कुल light weight anti submarine torpedo system है, light weight anti submarine टॉर्पीडो सिस्टम है फॉर एंटी सबमरीन वॉरफेयर, ठीक है, anti submarine warfare A S W beyond the tropped range. Wayanad Kozhikode tunnel project launch हुआ है, ठीक है, सेवन किलोमीटर लॉन्ग टनल है जो वायनाड को कोझिकोडे डिस्ट्रिक्ट से कनेक्ट करेगी एंड नाइन हंड्रेड करोड़ रुपीज़ का ये प्रोजेक्ट है, constructed by Konkan railway corporation limited, ठीक है। वर्ल्ड हैबिटेट डे मनाया जाता है, कब मनाया जाता है वर्ल्ड हैबिटेट डे? तो ये तो यहाँ पे मैंने लिखा नहीं है, लेकिन एक बार देख लेना कब मनाया जाता है, ठीक है। तो फर्स्ट जो सेलिब्रेट किया गया था 1986 को किया गया था वर्ल्ड हैबिटेट डे, ठीक है, Monday Monday of first Monday of October, ठीक है, तो ये लिखा तो है फर्स्ट मंडे ऑफ अक्टूबर को सेलिब्रेट किया जाता है और एस्टैब्लिश इन 1985, ठीक है, 1985 में एस्टैब्लिश हुआ था, लेकिन सबसे पहले जो उनगा ने जो किया था इसको सेलिब्रेशन 1986 से इस, इसकी मनाया जाता है इसको, ठीक है। व्हाट इज़ एडजुवेंट, तो इसकी भी थीम ये भी है a better urban future, housing for all, a better urban future, ठीक है, हैबिटेट डे की। और व्हाट इज़ एडजुवेंट, तो एडजुवेंट भी न्यूज़ में था क्योंकि Bharat Biotech has entered into licensing agreement with Kansas based Virovax, है ना, फॉर एडजुवेंट, ये इसका नाम था L hydroxychloroquine, second it's COVID nineteen vaccine Covaxin. तो एडजुवेंट क्या होता है, एक फार्माकोलॉजिकल इम्यूनोलॉजिकल एजेंट होता है कि ये जो रिस्पॉन्स है वैक्सीन का उसके इम्यून को मतलब क्या करता है, इम्प्रूव करता है, ठीक है। तो ये आ, क्या करता है, वैक्सीन में ऐड किया जाता है जो इम्यून रिस्पॉन्स है उसको थोड़ा बूस्ट करने के लिए, है ना, जो एंटीबॉडीज़ है उसको और प्रोड्यूस करने के लिए। लॉन्गर लास्टिंग इम्यूनिटीज़ होती हैं इससे, thus minimising the dose of antigen needed, तो यही एडजुवेंट। डेयरिंग सिटी कॉन्फ्रेंस हुई थी दिल्ली के जो चीफ मिनिस्टर है अरविंद केजरीवाल, इन्होंने इनवाइट किया था daring cities 2020 virtual conference में। तो इसका जो फोकस था वो यही था कि नेशनल कैपिटल है तो यहाँ पे जो इश्यूज़ है क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड तो उस पर बातचीत करना, ठीक है। और global forum on climate change for urban leaders, ठीक है। तो ये एक डेयरिंग सिटीज़ क्या है, एक ग्लोबल फोरम है फॉर क्लाइमेट चेंज और फॉर अर्बन लीडर्स, ठीक है। क्लाइमेट चेंज जो इमरजेंसी है और उस पर बातचीत होगी, स्पेशली जो कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक है उसकी वजह से। Deputy governors of RBI, तो सेंटर ने जो है आरबीआई के जो सीनियर मोस्ट एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर है एम राजेश्वर राव, उनको डिप्टी गवर्नर एज अ बना दिया है, ठीक है। तो M Rajeshwar Rao as a deputy governor RBI के सीनियर मोस्ट एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं, ठीक है, इन्होंने अपॉइंट किया है। And appointments committee of the cabinet has approved the appointment, ठीक है। तो इसके बारे में मैंने बताया था appointments committee of the cabinet. अब जो है how many deputy governors are the in the RBI, तो चार होते हैं डिप्टी गवर्नर्स आरबीआई में, है ना। दो तो जो होते हैं सेम रैंक के होते हैं। एक जो होता है कमर्शियल बैंकर होता है और दूसरा जो होता है इकोनॉमिस्ट होता है, ठीक है, जो मेनली मॉनेटरी पॉलिसी डिपार्टमेंट का होता है। एंड ये जो होता है इनिशियल पीरियड के लिए होते हैं तीन साल के लिए and person is eligible for reappointment जो भी डिप्टी गवर्नर बनेगा रीअपॉइंटमेंट के लिए भी एलिजिबल है, ठीक है। तो ये आप इनका हायरार्की जो है वो देख सकते हो सेंट्रल बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के सबसे टॉप पे governor, then deputy governors, then executive director, principal chief general manager, chief general manager, then GM, then DG DGM, then assistant general manager, then manager, then assistant manager, support staff, ठीक है। तो ये हायरार्की भी जिसको आरबीआई से रिलेटेड जो एग्जाम है वो देने तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। India Japan finalise text of pact for AI five G. तो India Japan have welcome the finalisation of cyber security agreement. अगर पूछा जाता है हमने जो आई ओ टी, ए आई, ठीक है, इनसे रिलेटेड जो अभी पैक्ट साइन किया है फाइव जी से रिलेटेड, तो जापान और इंडिया के बीच में हुआ है। वर्ल्ड कॉटन डे कब सेलिब्रेट किया जाता है? सेवन्थ ऑफ अक्टूबर, ठीक है, सेवन्थ ऑफ अक्टूबर को किया जाता है twenty twenty world cotton day. And ये जो था इसमें कोलैबोरेशन किया गया था with the secretariats of the F A O, ठीक है, एफ ए ओ क्या है? फूड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, अंकटाड, ठीक है। इसकी स्थापना कब हुई थी? प्लीज़ आप लिखो कमेंट सेक्शन में, नहीं तो अपने नोट्स में ऐड ज़रूर कर लो गूगल में सर्च करके, ठीक है। और जो इसका हेडक्वार्टर है वो कहाँ है? The international trade centre and international cotton advisory committee. अब जो कॉटन फोर है, cotton four's official application for the recognition, ठीक है, तो ये भी है। एंड कॉटन फोर कंट्रीज भी पता होनी चाहिए, ठीक है, ये न्यूज़ में भी था। Benin, Burkina Faso, Chad, Mali, ठीक है। तो ये जो साउथ uh, मतलब जो अफ्रीकन कॉन्टिनेंट है तो वहाँ की ये कंट्रीज है, Benin, Burkina Faso, Chad and Mali. And अगर हम इंडिया की बात करें तो इंडिया को प्रीमियम कॉटन जो है यहाँ का वो उसको जाना जाता है कस्तूरी कॉटन, ठीक है, in the world cotton trade. तो ये कस्तूरी कॉटन की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और हम जो है सेकंड लार्जेस्ट कॉटन प्रोड्यूसर है वर्ल्ड में and largest consumer of cotton है इन द वर्ल्ड, ठीक है। सेकंड तो लार्जेस्ट कॉटन प्रोड्यूसर हो गए और लार्जेस्ट कंज्यूमर है कॉटन के इन द वर्ल्ड में। एंड इंडिया प्रोड्यूसर्स कितना प्रोड्यूस करते हैं? Six million tons of cotton हर साल and which is about twenty three percent of the world cotton, ठीक है। और फिफ्टी वन परसेंट हम टोटल ऑर्गेनिक कॉटन प्रोडक्शन करते हैं इन द वर्ल्ड। तो ये हमारे जो एफर्ट हैं टुवर्ड सस्टेनेबिलिटी उसको शो करता है। रैपिड एक्शन फोर्स जो थी न्यूज़ में थी, तो ये अक्टूबर नाइनटीन नाइन्टी टू को स्टैब्लिश हुई थी, ठीक है। अब इनका जो था ट्वेंटी एथ एनिवर्सरी मनाई गई थी, that that's why it was in news. तो ट्वेंटी एट्थ एनिवर्सरी किसकी? आर इस, रैपिड एक्शन फोर्स आरएएफ की, और ये स्पेशलाइज विंग है किसकी? सीआरपीएफ की, ठीक है, सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स की स्पेशलाइज विंग है, विंग है। To deal with riots, riot like situation, crowd control में काम आती है, रेस्क्यू करते हैं, रिलीफ ऑपरेशन में काम आती है, रिलेटेड अनरेस्ट, और मोटो यही कि serving humanity with sensitive policing. Next है एयरफोर्स डे भी सेलिब्रेट किया गया था अक्टूबर एट को, ठीक है, अक्टूबर एट को सेलिब्रेट किया गया था। और मैंने बताया था कि नाइनटीन थर्टी टू में इसको सर, सबसे पहले रेज किया गया था।
और उस टाइम पे ब्रिटिश के टाइम पे रॉयल एयरफोर्स हुआ करती थी यूनाइटेड किंगडम, ठीक है। उसके बाद फर्स्ट ऑपरेशनल जो स्क्वाड्रन था वो एग्जिस्टेंस में आया था अप्रैल 1933 को, और वर्ल्ड वॉर टू में भी पार्टिसिपेट किया था। उसके बाद जो air force in India came to be called Royal Indian Air Force in the mid nineteen forties, है ना। और फिर से फिर 1950 में जब हमारा जब हमें पूरे स्वतंत्रता वगैरह मिल गई थी तो उसके बाद it to be being it became the Indian Air Force, ठीक है। तब ये इंडियन एयरफोर्स बनी और air force is now the fourth largest in the world, चौथी लार्जेस्ट है ये in the world. Ramvilas Paswan हमने पढ़ा था कि अभी रिसेंटली इनकी डेथ हो गई थी 74 प्रोलॉन्ग इलनेस की वजह से 8 अक्टूबर को, है ना, 8 अक्टूबर 2020, फिफ्थ जुलाई 1946 को इनका जन्म हुआ था। और बाकी ये सारे भी आप देख सकते हो कि इंडियन पॉलिटिशियंस थे, ये बिहार से कैबिनेट मिनिस्टर भी थे, consumer affair food and public distribution से एनडीए गवर्नमेंट में रहे थे। एंड लोक जनशक्ति पार्टी के प्रेसिडेंट भी थे, eight time Lok Sabha member and Rajya Sabha MP. तो सरकारें आई या गई लेकिन ये मिनिस्टर अपने पद पे बने रहे, ठीक है। तो ये है। आर्ट एंड कल्चर की अगर हम बात करें तो यहाँ पर गरबा न्यूज़ में था, government bans garba during Navratri, ठीक है। तो गुजरात गवर्नमेंट ने बैन कर दिया है नवरात्रि के टाइम पे। अब गरबा क्या है, फेमस फोक है, dance from Gujarat and garba refers to garba deep which is earthen pot with holes, ठीक है। It is dance performed in circular form by the village as well as urban women with rhythmic clapping. तो हमने तो देखा ही है ना गरबा किस तरीके से होता है। और it is perform during the occasion of Navratri, Sharad Purnima, Vasant Panchami, Holi and other festival occasion. तो आप उस क्वेश्चन का आंसर ज़रूर करना कि रुद्रम मिसाइल जो है किस चीज़ से रिलेटेड है और मतलब क्या है वो, है ना, रुद्रम, और किसने डेवलप की है, तो ये आप बताइएगा या फिर गूगल में आप देख के अपने नोट्स में इसको ऐड कर सकते हैं। तो thank you, have a nice day, have a happy happy Sunday, bye.